Hi everyone, this is Akanksha and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ सिंपल सा neutral सा makeup look. मैंने वेयर की है ग्रे कलर की साड़ी और ब्यूटीफुल से ग्रे कलर के इयररिंग्स डाले हैं। और तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना सो that कि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
सो गाइस, आज मैं स्किन केयर रूटीन नहीं करने वाली हूँ क्योंकि मैं अपने मम्मी के घर आई हूँ और यहाँ पर मैं अपने स्किन केयर के प्रोडक्ट्स लाना भूल गई हूँ। तो एक ये भी एक नया एक्सपेरिमेंट हो जाएगा मेरे लिए भी कि विदाउट स्किन केयर आप जब मेकअप करते हो तो कैसा दिखता है, कैसा मतलब फील होता है। मैं तो फील ही करूँगी। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं। मैंने अच्छे से अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लिया है और उसके बाद अब मैंने प्राइमर को अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई कर लिया है।
सो now चिन एरिया को मैंने अच्छे से प्राइम कर लिया है क्योंकि चिन एरिया में हमारे काफ़ी ज़्यादा ओपन पोर्स होते हैं, तो वहाँ पर ज़रूर प्राइमर करें। और अब मैं फुल कवरेज के लिए मेकअप स्टिक यूज़ कर रही हूँ जो इस इंस्टेंट सॉरी इंस्टेंट ग्लो वाली होती है। अंडर आई पर और यानी कि forehead, nose, lip side and chin area पर जहाँ जहाँ हमें हाईलाइट्स सॉरी फुल कवरेज की जहाँ जहाँ हमें ज़रूरत होती है, डार्क स्पॉट्स वगैरह होते हैं, ब्लैक स्पॉट्स वगैरह होते हैं या किसी और तरह के निशान आपको हाइड करना है, उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया वाला फुल कवरेज देता है ये। तो मैं इसे ही यूज़ करती हूँ, तो मैं इसे ही यूज़ करूँगी अभी। <laughs> काफ़ी अच्छा रिजल्ट लगा मुझे इसका। एंड आपने देखा कि beauty blender मेरे पास नहीं है। एक्चुअली मैं बताऊँ, मैं beauty blender भूल गई हूँ लाना। काफ़ी सारी चीज़ें मैं भूल गई हूँ, जैसे कि स्किन केयर का जो भी प्रोडक्ट स्किन केयर के होते हैं वो भी मैं लाना भूल गई हूँ, beauty blender लाना भूल गई हूँ, कुछ brushes हैं जो कि वो भी लाना भूल गई हूँ मैं। तो ये मेकअप ये मेकअप वीडियो ना आप उनके लिए समझ सकते हो जिनके पास ये सारी चीज़ें नहीं हैं या जो begginers हैं, या फिर इसके बिना या मतलब beauty blender का यूज़ किए बिना भी आप मेकअप कैसे कर सकते हो वगैरह वगैरह। तो आज हम कुछ ऐसा ही करने वाले हैं। तो आपने देखा मैंने हाथ से कितना स्मूथली, लेकिन मुझे काफ़ी टाइम लगा था, तो मैंने फिंगर की हेल्प से अच्छे से स्प्रेड कर लिया था, काफ़ी कोशिश की थी लेकिन फाइनली हो गया था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि रिज़ल्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। मतलब ओवरऑल तो रिज़ल्ट अच्छा था, लेकिन जो एक beauty blender की से जब आप करते हो ना, उसका जो रिज़ल्ट होता है और इसके कंपैरिजन में अगर आप देखोगे ना तो रिज़ल्ट सच में अच्छा नहीं था। तो अगर आपको मतलब बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है तभी आप इस तरह से करें, अदरवाइज़ नहीं करो आप। ओह, finally it's done and now I am using compact powder. Compact powder अभी जो हमने कंसील किया है उसे सेट करने के लिए मैं यहाँ पर कॉम्पैक्ट पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। सो कॉम्पैक्ट पाउडर को मैंने अंडर आई एरिया पर थोड़ा सा यूज़ किया है, जैसे कि क्रीज लाइन ना बने। Now I am using black pencil, black eyebrow pencil. इसे अच्छे से फिल कर लूँगी।
विंडो के पीछे कोई है। <laughs> मैंने आईब्रोज़ को कॉम्ब कर लिया है और मैंने थोड़ा सा यहाँ पर <laughs> छेड़खानी करने की कोशिश की है आईब्रोज़ के साथ, थोड़ा सा थिक रखा है। और अब मैं यहाँ पर अब मैं फाउंडेशन की हेल्प से आईब्रोज़ को एक क्लियर लाइन दे रही हूँ जिससे कि एक क्लियरिटी आ जाए। और अब मैं आई शेडो पैलेट का ब्राउन कलर यानी कि हल्का सा ऑरेंजिश जो कलर होता है, मतलब न्यूड शेड ही मैंने लिया है, वो मैंने पूरी लिड पर अप्लाई कर लिया है और फिंगर की हेल्प से ही करूँगी क्योंकि brushes तो मैं लाई नहीं हूँ। इस makeup look की थीम है without without skin care, without beauty blender, without brushes, इन सब के बिना आप makeup look कैसे क्रिएट कर सकते हो। मतलब ऐसा कुछ सोचा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, बस होता गया होता गया क्योंकि मैं लाई नहीं हूँ ये सारी चीज़ें, तो बस रैंडम वीडियो ये बन रहा है। अम, कोई नहीं, कुछ नया एक्सपेरिमेंट करते हैं, देखते हैं फाइनल लुक कैसा रहता है। सो now outer corner पर मैंने ब्लैक पेंसिल यूज़ की है एंड ब्लैक पेंसिल को अपनी फिंगर की हेल्प से बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और now I am using black eye shadow pallette का ब्लैक कलर यूज़ कर रही हूँ आउटर कॉर्नर में और उसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। वैसे मैंने एक ब्रश रखी हुई थी बट मैंने हाथ से ही किया है क्योंकि हाथ से ज़्यादा अच्छे से स्मूथली ब्लेंड हो रहा था। Now I am using sorry kajal kajal apply कर रही हूँ। मैंने आई लाइनर अप्लाई नहीं किया है क्योंकि डे टाइम makeup look था तो थोड़ा सा हैवी हो जाता है। वैसे आई लाइनर मुझे थोड़ा सा कम ही पसंद है। तो मैंने ब्लैक पेंसिल को as a liner, as a kajal दोनों तरह से अप्लाई कर लिया है, उसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया ताकि वो लाइन से ऊपर से ना दिखे। नाउ अब मैं यूज़ कर रही हूँ मस्कारा। इस मस्कारा की जितनी तारीफ़ करूँ ना यार, सच में उतनी ही कम होगी। मार्स ब्रांड का मस्कारा है, बहुत अच्छा मस्कारा है, आप साफ साफ देख सकते हो डिफरेंस। इस मस्कारा को लगाने के बाद फेक आई लेसेस की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती है और लेसेस बहुत ही लॉन्ग लगती हैं, थिक लगती हैं। नाउ अब मैं कॉन्टूर कर रही हूँ अपने फेस को, लेकिन कॉन्टूर के लिए मैंने यूज़ किया है आई शेडो पैलेट का brown colour. Eye shadow palette के मैंने कितनी तरह से यूज़ किया है आई शेडो पैलेट को, एज अ कॉन्टूर यूज़ कर लिया, आई शेडो पैलेट की तरह यूज़ कर लिया एंड अभी मैं यूज़ करूँगी एज अ ब्लशर। तो तीन तरह से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से कॉन्टूर करना है हमें, फोर हेड में करके थोड़ा सा हेयर की साइड लेके जाना है और जिससे कि आपकी स्किन अलग ना दिखे, हेयर के पास जो स्किन दिखती है और जो फेस की स्किन होती है उसे थोड़ा सा मैच करे, अलग ना दिखे। नाउ पहले मेरा फेस कितना वाइट सा लग रहा था, एक लेयर सी दिख रही थी, लेकिन कॉन्टूर के बाद मतलब फेस कितना अच्छा हो गया है, लेयर भी नहीं दिख रही है और जो वाइट वाइट था ना वो भी कवर अप हो गया है। सो नाउ अब मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर लेती हूँ।
अच्छा तो भाई मैंने हाईलाइट कर लिया है, अब हमारा मेकअप डन हो गया है, लेकिन मेरे पास मेकअप सेटिंग स्प्रे नहीं है तो अगर आपको कहीं बाहर जाना है तो आप एक से डेढ़ घंटे पहले मेकअप करके रेडी हो जाओ, जिससे कि मेकअप सेट होने में एक डेढ़ घंटे लग जाता है, उसके बाद अच्छा वाला ग्लो आता है। सो गाइज़ ये रहा मेरा final makeup look. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।